ऐसा अचार जो खाने का स्वाद बढ़ा dega.
गुड मॉर्निंग, सब लोग कैसे हैं? मस्त एकदम। आज लंच में बन रहा है करौंदे का और मिर्ची वाला अचार। इन दिनों करौंदे का सीज़न है ना, और करौंदे देखते ही मुझे याद आ गई। और पता है, मैंने कुछ दिनों पहले मिर्ची मंगवाई थी, हरी मिर्ची, और यही सोचकर मंगवाई थी कि मुझे इसका अचार बनाना है। दो दिन पहले की बात है। और तब मुझे पता नहीं क्यों आलस आ गया, या फिर इसकी नौबत नहीं आई, या मेरे दिमाग से निकल गया, कुछ और बनाने लग गई। और अब देखा कि करौंदे आ गए हैं, तो बस करौंदे और मिर्ची का मिक्स वाला अचार याद आ गया जो हमारे घर में बनता है, वही बनाऊंगी। और साथ में क्या बनेगा चलो देखते हैं लंच में क्या बनाऊं।
karondeka achar hari mirchi के साथ बनाते हैं। हरी मिर्ची में होता है तीखा चटपटापन, और जो करौंदे होते हैं वो काफ़ी खट्टे होते हैं, इसीलिए इसमें लेमन जूस या आमचूर पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं होती। हरी मिर्ची को धुल करके फिर कपड़े से अच्छे से ड्राई कर लिया और बीच में से सारी हरी मिर्ची कट कर लेंगे। और जो करौंदे हैं उन्हें भी धो करके कपड़े से पोंछने के बाद ऐसे एक एक करौंदे के बीच में से कट करके अंदर से जो बीजे होते हैं ना, वो नाइफ से ऐसे निकाल लिए जाते हैं, क्योंकि बीजों में कड़वापन होता है। और एक करौंदे के मैंने दो पीस किए हैं, आप चाहो तो दो से चार भी कर सकते हो। करौंदे ना पिंक कलर के भी आते हैं, रेड कलर के भी होते हैं, और यहाँ पर अभी जो आया है करौंदा वो ग्रीन आया है। तो मैंने हरी मिर्ची को कट कर लिया है और करौंदे के सारे बीज अंदर से निकाल लिए हैं और ये तैयार हो गया है अचार के लिए। तो मुझे बनाना है इसका मसाला। तो जैसे मैंने मसालदानी खोली तो उसमें जीरे नहीं थे, तो मैंने अभी जीरे रिफ़िल कर लिए हैं और खड़े मसाले भूनेंगे। ये है AGARO की हार्ड एनोडाइज्ड kadhai with glass lid, और इसमें हम सारे मसाले ड्राई रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा आधा चम्मच के करीब मेथी, जीरा, सौंफ और अजवाइन। राई भी इसमें डालते हैं, पर मैं राई पिसी हुई डालूंगी। मैंने सारे खड़े मसाले भून लिए हैं और इनको हम दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ग्राइंडर जार में डाला है और इनका पाउडर बना लिया है। अगर आप राई डालेंगे तो इसमें ही भून लेंगे। अभी मैंने कढ़ाई पे सरसों का तेल गरम किया है, कलौंजी डाली है, हींग डाली है, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। और ये डाल रही हूँ मैं राई, पीसी हुई राई, सरसों जिसे कहते हैं सरसों। और ये एक बड़ा चम्मच डाली थी सरसों। और ये जो पाउडर हमने ताज़ा बनाया है अचार का मसाला, वो हम इसमें डाल देंगे तेल में। तेल पहले गरम करके फिर गैस बंद कर दो तो गुनगुने तेल में डालेंगे। सरसों का तेल यूज़ किया है मैंने। अब डालिए हरी मिर्ची और करौंदे, और इसी के साथ सफ़ेद नमक और काला नमक। जितना भी नमक डालना है तो सफ़ेद नमक ज़्यादा डालेंगे, अचार में थोड़ा ज़्यादा डलता है, स्वाद के अनुसार से थोड़ा ज़्यादा। और काले नमक का स्वाद अचार में बहुत अच्छा लगता है। चूँकि करौंदे बहुत खट्टे होते हैं इसलिए इसमें अमचूर पाउडर नहीं डाला या लेमन जूस। बाकी जो मिर्ची का अचार बनता है उसमें हम लोग ज़रूर डालते हैं या तो लेमन जूस या फिर अमचूर पाउडर या फिर कुछ भी चाट मसाला वगैरह खट्टेपन के लिए। अब ये अचार में सारे मसालों की अच्छी कोटिंग हो चुकी है। किसी भी ग्लास ड्राई जार में भर के रखें आप, जार कोई सा भी लो, पर ड्राई हमेशा होना चाहिए। अचार के लिए ये बहुत ज़रूरी है। और इसे मैंने इस तरीके के फैले हुए से पॉट में रखा है ताकि हमने एक दो दिन इसको ऐसे मिक्स करते जाएँगे तो मसाला ऊपर नीचे होता जाएगा। और अब बना रही हूँ मैं paneer ki sabzi. पनीर की बहुत ही सिंपल, टेस्टी और क्विक recipe है ये kadhaipaneer. और बस पनीर के मीडियम साइज़ के पीसेस कट किए हैं मैंने यहाँ पर, क्यूब्स कट में, लेकिन बहुत बड़े नहीं और बहुत लंबे वाले लेंथ वाइज नहीं, तो इस तरीके के पीसेस कट करके रख लिए। बहुत छोटे पीस नहीं अच्छे लगेंगे तो ये ऐसे मीडियम पीसेस कट करके रख लिए साइड में। अब इसके लिए मुझे चाहिए है प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर। तो बस यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा ही डाला है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि शुभम को सब्जियाँ <laughs> देख करके फिर लगता है ना कि ज़्यादा ही है। और एक टमाटर की प्यूरी बनाएँगे तो उसको मैंने अलग से काट के रखा है। एक प्याज काट ली है, एक प्याज को हम बारीक काट लिया है और एक प्याज हम अदरक लहसुन के साथ पेस्ट बनाएँगे। सबसे पहले मसाला बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर जीरा, काली मिर्ची, सौंफ और खड़ा धनिया, इसी के साथ लिया है लाल सूखी मिर्ची और ये काश्मीरी लाल मिर्ची है, जिससे कलर तो आता है, तीखापन बहुत नहीं होता है। खड़े धनिया को भून के डालने से इस सब्ज़ी का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जीरा, सौंफ और काली मिर्च हैं। तो ये kadhaipaneer का मसाला आप बना के भी रख सकते हैं और इस टाइम पर भी बना सकते हैं फ्रेश। तो बस इसको भी भूनने के बाद सारे खड़े मसालों को पाउडर बना लेंगे और ये मसाला रेडी। इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी होती है, टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है, स्पेशली मिर्ची और सौंफ और खड़े धनिया की वजह से आता है इसमें वो टेस्ट। अब इसे रखा साइड में। उसी जार में लिया मैंने एक प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर, तीन सारे एक साथ पीस लिए हैं। चाहो तो आप टमाटो प्यूरी अलग से बना सकते हो। इसे भी निकाल के साइड में रख लिया है और ताज़ा हरा धनिया काट लेते हैं पहले ही, क्योंकि सब्जी में लगना ही है। अब हम पैन में एक बड़ा चम्मच जितना ऑयल गरम करेंगे, वन टेबल स्पून, और इसमें डालेंगे प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और पनीर। सबको एक साथ ही डाल करके फ्राई कर लूँगी मैं। पनीर बहुत ज़्यादा लाल मुझे करना नहीं है, हल्का सा फ्राई करना है। और प्याज को भी फ्राई करेंगे तो उसके सॉफ्ट हो जाने के लिए। टमाटर और शिमला मिर्च, शिमला मिर्च थोड़ा कम ही फ्राई हो तो वो अच्छा लगता है टेस्ट उसका। नमक डाला है, मिर्ची पाउडर डाला है और सबको मिक्स कर लेंगे। हल्का सा नमक से सभी सब्जियाँ या पनीर का टेस्ट अच्छा होता है, फीका फीका सा नहीं लगता है और कलर भी अच्छा आता है। धीमी आंच में इसको बीच में हिलाते हुए अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारी सारी सब्जियों के साथ में ही पनीर को मैंने एक साथ फ्राई कर लिया। अब चाहो तो अलग से पनीर फ्राई कर लो या फिर सब्जियों को अलग से फ्राई कर लो, पर एक साथ भी सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं पैन में और इन्हें हम रखेंगे साइड में। अब दूसरी कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल के गरम किया है। इसमें तेज पत्ता और एक बड़ी प्याज को बारीक काट के डाला है और इसमें चुटकी भर हींग डाली है। प्याज को पहले भून लेंगे अच्छे से, क्योंकि ये कटी वाली प्याज है और अभी बाद में भी डालेंगे। हरी मिर्ची मैंने ऐसे लंबी काट करके डाली है, जिससे तीखापन तो अच्छा आता ही है सब्जियों में और शुभम साइड में निकाल भी सकेगा शुभम।
यहाँ पर अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटो प्यूरी एक साथ ही जो मैंने पीसी थी ये डाल देंगे इसी टाइम पर, अच्छे से भुन जाएगा। और ड्राई मसाले, हल्दी, मिर्ची, धनिया और ये है फ्रेश kadhaipaneermasala और साथ में नमक। तो दो चम्मच मैंने kadhaipaneermasala डाला है, बड़ी चम्मच भर भर के, और बाकी के मसाले आधा आधा चम्मच। थोड़ा सा ताज़ा हरा धनिया भी डाला है। आप चाहो तो जब टमाटर पीस रहे थे प्याज, उसमें थोड़ी सी हरी धनिया की डंठल या थोड़ा सा धनिया डाल के पीस सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मैंने ताज़ा धनिया डाला है। अच्छे से मसाले को भूने कि तेल सेपरेट सा होने लग जाए और मसाला अच्छा भुनता है ना तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा होता है। और इसके लिए एक बहुत अच्छी टिप भी होती है, वो अभी मैं आगे फॉलो करूँगी। और जो हमने भूने हैं प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, हम वो भी इसमें डाल देंगे मसाले के साथ में। और एक बार फिर से मसाले के साथ में पनीर सब्जियों को अच्छे से भून लेंगे। आंच को धीमा ही रखेंगे और थोड़ी देर जब हम सब्जियों के साथ मसाले को भूनते हैं या मसाले के साथ में सब्जियों को भूनते हैं तब उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और दूसरी साइड पैन में है, जिस पैन में अभी मैंने ये पनीर फ्राई किया था, उसी पैन में पानी गर्म करने रखा है, क्योंकि बहुत अच्छी टिप होती है ये। जब भी आपको ग्रेवी सब्ज़ी बनाने के लिए पानी डालना हो तो हमेशा आप गर्म पानी डालना, जिससे बहुत जल्दी से सब्ज़ी में उबाल आती है। सब्ज़ी का टेक्सचर और कलर सब बहुत अच्छा रहता है और जल्दी से सब्ज़ी पकने लग जाती है, क्योंकि मसाला पहले से भुना हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता पकने में। और थोड़ा सा लास्ट में डालेंगे कसूरी मेथी रगड़ करके। और यहाँ पर मैंने वन फोर टीस्पून करीब डाला है होममेड गरम मसाला। मैंने कोई और खड़े मसाले यूज़ नहीं किए थे, ना ही मसाला भूनते समय थोड़ी सी काली मिर्ची डाली थी केवल बस। तो इस खड़े मसाले में जो गरम मसाला है इसमें सारे खड़े मसाले हैं, तो इससे उसकी खुशबू और टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। लास्ट में अच्छे से उबाल आ चुकी है और गैस बंद कर दिया है। फिर थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से डाल दिया है और इसे मिक्स कर देंगे। तो हमारी ये kadhaipaneer sabzi रेडी। जैसे जैसे ये ठंडी होने लगती है फिर ये और भी ज़्यादा गाढ़ी सी होने लगती है। और बस अब हमेशा की तरह ही जब सब्ज़ी बन जाती है तो मैं उसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो छोटी वाली हांडी में मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हांडी में से ढक करके रखा साइड में। तो अचार भी बन चुका है, सब्ज़ी बन चुकी है और इसके साथ बनेगी चपाती यानी फुल्का। इसके लिए मैंने गेहूँ का आटा और चुटकी भर नमक डाल करके आटा तैयार कर लिया है। आटे को सॉफ्ट सा रखेंगे ना तो रोटियाँ बहुत अच्छी बनती हैं, सारी रोटियाँ एक के बाद एक फूलती चली जाती हैं। थोड़ा सा आटे को ना मलना अच्छा होता है। तुरंत तुरंत अगर आप आटा यूज़ कर रहे हैं गूँथने के बाद तो ये स्टेप बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। थोड़ा सा मल लो आटे को जिस भी बर्तन में आपने आटा गूँथा है। और मैं एक जैसी रोटियाँ बनाने के लिए पहले बॉल्स बना लेती हूँ, फिर उसके बाद एक एक बॉल उठाई और एक अलग से डब्बा रहता है जिसमें सूखा आटा रहता है, तो डस्ट करते मतलब आटा लगाते हुए रोलिंग पिन से रोल करते जाओ। मुझे पूछा है किसी ने कि अब मैं अपना स्टील वाला कैसरोल क्यों यूज़ नहीं करती हूँ, क्या कारण है? तो कारण कुछ नहीं, एक तो वो इतना बड़ा है, अब थोड़ी सी रोटियाँ रखनी रहती हैं, पहला कारण। हर बर्तन अब छोटा होता जा रहा है मेरी रसोई में, बड़े बर्तन को यूज़ करने की अपेक्षा नहीं होती। क्वांटिटी के हिसाब से तो कोई बर्तन यूज़ करें, पहला। दूसरा रीज़न ये है कि जब से मैंने उस कैसरोल नहीं है, ये रोटी सर्वर है, रोटी सर्व करने के लिए रहता है। तो मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ कि मैंने देखा है कि इसमें रोटियाँ गीली नहीं होती हैं। जो नीचे जाली वाली प्लेट लगी है ना, जिसकी वजह से नीचे वाली रोटी भी गीली नहीं होती है। और प्लस सुबह की रोटी अगर शाम को एक दो बच भी जाएँ तो स्मेल नहीं आती है, ये अच्छी बात है। कैसरोल क्या एकदम एयर टाइट हो जाते हैं ना, तो फिर सुबह की रोटियाँ भी शाम को अलग सी हीक देने लगती हैं। अब जैसे एक आध रोटी बच गई, आप किसी को दे भी रहे हो तो, तो फ्रेश रखती हैं इसमें रोटियाँ, तो वो सही लगता है मुझे। तो फिर मैं इसको यूज़ करने लग गई। अब वही होता है, फिर अब आदत लग गई और बस अब सारी रोटियाँ बन गई। घी लगा के सारी रोटियाँ इसमें रख लेते हैं और एकदम सॉफ्ट रहती हैं। खाना बन गया। शुभम को मैं कह रही हूँ खाना तैयार, चलो आओ थाली लगाती हूँ मैं। तो चावल आज मैंने नहीं बनाए हैं, दाल भी नहीं बनाई है, बस आज हमारा यही है सिंपल रोटी सब्जी वाला खाना है। और मिर्ची का अचार आज तो टेस्टी है ही, अगले दिन वो और टेस्टी लगेगा और उसके तीसरे दिन और टेस्टी लगेगा, क्योंकि जो मसाले डालते हैं ना अचार में, कोई भी अचार बनाओ तो वो अंदर तक सोख कर लेते हैं मसाले, फिर तेल में रहता है। और मैंने ज़्यादा तेल नहीं डाला है, और अगर लगे तो डाल सकते हैं, लेकिन ना फिर आप जैसे जैसे उसको एक दो बार चम्मच से हिलाते जाओगे तो अपने आप ही वो ऑयल सेपरेट होने लगता है, फिर बहुत ज़्यादा तेल हो जाता है, इसलिए मैंने नहीं डाला है। और इंस्टेंट अचार बनाती हूँ मैं ज़्यादातर, कि वो बहुत सालों तक चलाना नहीं है, जितने भी दिन चले, महीने पंद्रह दिन, ताज़े ताज़े अच्छे लगते हैं। और दाल राइस के साथ ये अचार बहुत अच्छा लगता है। और बस शुभम की थाली लगा दी, मैं थोड़ा देर से खाऊंगी। और साथ ही साथ मैंने किचन क्लीनिंग कर ली है, यूटेंसिल सारे क्लीन कर लिए हैं। और काउंटर टॉप जितनी बार जब हम वाइप करते हैं ना बर्तन धुलने के बाद, तो वाइपर से तो वो क्लीन होता चला जाता है। इसीलिए वो <laughs> बहुत बार पूछते हैं लोग कि आप इसे कैसे साफ़ करते हैं, तो अलग से कुछ साफ़ नहीं करती मैं, जब भी बर्तन धुलते हैं ना उसके बाद ही पूरा पोंछ लेती हूँ मैं। आपने क्या बनाया मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। Thanks for watching, bye bye, take care.